हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका GarvIt Online Classes में। मेरा नाम है आशीष कुमार। तो दोस्तों आज हम आ चुके हैं नरेशन के part 4 पर, जिसमें हम नरेशन में यूज होने वाले optative sentence के बारे में जानेंगे। तो दोस्तों इससे पहले मैं आपको असर्टिव, इंटेरोगेटिव और इंपरेटिव सेंटेंस के बारे में बता चुका हूं। ठीक है, इन तीनों सेंटेंस का नरेशन में मतलब direct-indirect speech में यूज होता है। चौथा जो सेंटेंस में यूज होता है वो है आपका optative sentence. ठीक है, तो दोस्तों इसमें जानते हैं कि ये कैसा सेंटेंस होता है, क्योंकि direct-indirect करने से पहले हमें ये जानना जरूरी है कि जिस सेंटेंस को हम मतलब डायरेक्ट को इनडायरेक्ट में चेंज कर रहे हैं वो कौन सा सेंटेंस है, क्योंकि आपका नियम जो आपके रूल्स हैं वो उसी सेंटेंस के अनुसार लगते हैं। ठीक है दोस्तों, तो वे सेंटेंस जिसमें हम ईश्वर से प्रार्थना करते हैं या फिर अपनी इच्छा प्रकट करते हैं, तो वो सेंटेंस आपके optative कहलाते हैं। सबसे बड़ी पहचान कि ये सेंटेंसेस हमेशा मे से प्रारंभ होते हैं, मे से प्रारंभ होते हैं हमेशा, तथा बाद में मतलब सेंटेंस के अंत में आपका संबोधन चिन्ह क्या एक्सक्लेमेटरी मार्क अंत में आता है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों इस पर कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं। तुम्हारी आयु लंबी हो, तुम्हारी आयु लंबी हो। ठीक है, तो तुम्हारी आयु लंबी हो तो मे से मतलब ये सेंटेंस मे से स्टार्ट होते हैं, तो may you live long, last में आपका एक्सक्लेमेटरी मार्क। नेक्स्ट आप देखते हैं, भगवान तुम्हारी रक्षा करे, भगवान तुम्हारी रक्षा करे। ठीक है, तो मे गॉड प्रोटेक्ट you. ठीक है दोस्तों, तो ये सेंटेंस सबसे बड़ी बात आपकी मे से स्टार्ट हो गई। नेक्स्ट आप देखते हैं हम, तुम अपने जीवन में तरक्की करो, तो may you prospers in your life.
Prosper in your life. ठीक है दोस्तों, तो तुम अपने जीवन में तरक्की करो, तो may you prosper in your life. ठीक है, और देख लेते हैं तो दोस्तों इसमें कभी कभी क्या होता है, श्राप भी आ जाता है, कर्स्ड। ठीक है, तो उसके लिए क्या करते हैं, तुम सब नर्क में जाओ, तुम सब नर्क में जाओ, तो may you all go to hell. ठीक है दोस्तों, तो मतलब इसमें आपका क्या क्या होगा, ईश्वर से प्रार्थना, अपनी इच्छा, यहाँ पर एक शब्द और आप जोड़ लीजिए, श्राप। ठीक है, तो श्राप भी इस शब्दों में दिया जाता है। सबसे बड़ी पहचान जो सेंटेंस होती है इसमें मे से प्रारंभ होते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये रहा आपका optative सेंटेंस। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूं ये सेंटेंस आपको समझ में आ गए होंगे। ठीक है, अब मिलते हैं आपके नेक्स्ट पार्ट में, नरेशन के पार्ट 5 में, जिसमें हम बात करेंगे नरेशन में यूज होने वाले एक और सेंटेंस एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस के बारे में। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। धन्यवाद दोस्तों।